मेरे पियारे बहणों भाई menstrual केसे हो आफ आज हम बात करने वाले स्काल लाइट क्रीम के बार में आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हो दोस्तों चहरे पर अथ्वा तवचा पर केसे भी पुराने से पुराने निसान हो तो आप स्क्रीम को यूज़ कर सकते है अगर आपके चहरे पर कील मोहुशे वे मोहुशों के छोटे छोटे गड़े हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते है नमबर फॉर अगर आपके चहरे पर पिमपल हो या पिमपल के पुराने से पुराने निसान हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते है दोस्तो नमबर फाइव दोस्तो आपने देखा होगा देर रात जागने से आँखों के नीचे काले गहरे हो जाते है जिनको हम डार्क सरकल्स बोलते है तो दोस्तों आप स्क्रीम को आसानी से यूज कर सकते हो नमबर सिक्स अगर आपके चहरे पर जाईया या जूरिया हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते हो नमबर सेवन दोस्तों अगर आप तेज धूप में जाने से डरते हो जिससे की तेज धूप के कारण तवचा कालिप पड़ गई हो तो आप इस क्रीम को यूज कर सकते हो नमबर एट दोस्तों आपने देखा होगा कि डिलेवरी के बाद पेट पर निशान हो जाते है गाइज आप इसमें भी इसे यूज कर सकते हो तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ परियोग विदी यानि की इसको इसको इस्तेमाल करने का तरीका दोस्तों इस करीम को आपको रात में चहरे पर अत्वा पर भावी तवचा पर एक मिनट तक अच्छे से मसाज करे और पुरी रात लगी रहने दे दोस्तो कीरीम लगाने के बाद शहरे को गर्मी धूप हिट आदी से बचाओ रखना है आपको यानि कि आपको गर्मी में नहीं जाना है धूप में नहीं जाना है इस कीरीम को लगाने के बाद तो दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड फैक्ट के बारे में यानि कि इसके नुकसान के बारे में बाजी बाजी बार किसी को सूट ना करे तो ये देखने को हमें मिल सकता है स्कीन ड्राइ, स्कीन अलर्जी, स्कीन डैडरेंस दोस्तो अगर आपको ये टूब सूट ना आए तो बिलकुल घबराए नहीं इस क्रीम को यूज करना बंद कर दे और डोक्टर से कॉंटेक्ट करे उम्मीद करता हूँ दोस्तों अब आप समझ गए होगे तो दोस्तों ती स्कालाइट क्रीम के फिल फॉर्मिशन फिल जान काई दोस्तों कराख माशल पर नहीं तो शनल को सब्सक्राइब करे और इसे वीडियो को जादे चादे शेयर करें ठैंक्यू धन्यवाद